एक faceless YouTube channel से आप कितना कमा सकते हैं और कितने subscribers गेंड कर सकते हैं ये जानने के लिए आप ये channel देखिए और इस channel का आप content देखिए सिर्फ और सिर्फ quiz and riddles और कुछ भी नहीं कोई face नहीं और कोई आवाज भी नहीं और अब ये वाले channel भी आप देख लीजे यहाँ भी आपको same कहानी मिलेगी no face no voice और अब मैं आपको इनकी earning दिखा था हूँ जो देख कर आप चौक जाएंगी तो social blade के हिसाब से ये channel monthly 5000 से लेके 10,000 dollars जाने की लगवग 4-5 लाख रुपय महीने के कमा रहे हैं और ये मेरी guarantee है कि ये इससे जादा ही कमा रहे हैं क्योंकि ये figure तो accurate भी नहीं है जनरली lower end में ही होता है और आप इनके per hour के views भी देख सकते हैं इतनी पुरानी वीडियोज पर भी अभी हर घंटे 300-400 और किसी किसी वीडियो में तो 1000 से भी उपर पर घंटे views आरे इसका reason simple है ऐसी वीडियोज लोगों के knowledge को challenge करती है तो इसे हर कोई देखना पसंद करता है और generally ऐसी वीडियोज को लोग पूरा देखते हैं और बाद में comment भी करते हैं कि उन्होंने कितने correct cases किये या क्या score उन्हें मिला तो आपको engagement और watch time तो अच्छा मिलता ही है लेकिन YouTube भी आपके वीडियो को आगे और भी लोगों तक बेशता है जिससे आपकी वीडियो वाइरल होने के chances और भी जादा पढ़ जाते हैं जिससे आपका channel बहुत ही जल्दी grow होता है तो आपको ऐसी वीडियोज बनाने के लिए क्या चाहिए Well, हाफते में सिर्फ 20 minute इससे जादा नहीं और मैं आपको पूरा step by step ये करके दिखाऊंगा आगे इस वीडियो में कि आप same to same बिल्कुल इन जैसे वीडियो कैसे बना सकते हैं वो भी chat, gpt और canva यूज़ करके और कैसे आप जितने चाहिए उतने shorts, reels या फिर even long वीडियो बना सकते हैं bulk create को option यूज़ करके बस एक ही request है एक भी step मिस मत करना और वीडियो को skip करके मत देखना नहीं तो फिर बाद में आपको problem आ सकती है तो चलिए फिर let's begin सबसे पहले आपको chat gpt में आ जाना है और इसको बोलना है write 500 quiz riddles on guess the drink by emojis यह exact prompt मैं आपको नीचे description में दे दूँगा तो आप वहाँ से copy कर सकते हैं यहां से आपको पूरा content मिल जाएगा आप जितनी चाहें उतनी riddles यह quiz chat gpt से ले सकते हैं 100, 200, 500, 1000 जितनी चाहें उतनी इसके बाद next step में आपको यह सारा data copy करके एक google sheet में paste कर लेना है और फिर यहां से आपको जो बड़े वाले answers है वो riddles delete कर देनी है क्योंकि जब हम canva में bulk create करेंगे तो फिर हमें manually size adjust करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और अपका time भी बचे गा चलिए अब चलते हैं हम canva पर और यहां पर सबसे पहले हम video का size select कर लेंगे अभी मैंने youtube का size select किया है long video का आप चाहें तो shots, reels कुछ भी बना सकते हैं process same ही होगा अब सबसे पहले आपको sidebar में elements में जाकर एक background डालना है इसमें generally एक simple background ऐसे videos में चल जाता है आप चाहें तो कोई background video या photo भी इसमें डाल सकते हैं आपकी choice है अब इस पर आपको अपने हर scene का time set कर लेना है usually एक scene का page 8-10 second के आसपस होता है तो इसे हम ऐसे ही adjust कर लेंगे इसके बाद आपको sidebar में text box में क्लिक करके add heading में क्लिक करना है और यहां आपको दो text boxes add करने है एक emojis के लिए और दूसरा answers के लिए text box का size, text का font, size, color आप यह सब change कर सकते हैं अपने हिसाब से customize आप कर सकते हैं अभी मैंने इसे black ही रख दिया है इसके बाद आपको google sheet से पहली वाली emoji कॉपी करनी है और यहां पर first वाले text box में इसे paste कर देना है सिर्फ first वाली emoji और कुछ भी ने अभी इस text box का size भी हम थोड़ा सा बढ़ा कर लेंगे इसके बाद similarly आपको first वाला answer google sheet से copy कर लेना है और second text box में इसे paste कर देना है तो चलिए यह भी हो गया अब हमें text में animation अड़ करना है तो सबसे पहले first text box में क्लिक करके उपर यह animate वाले option पर क्लिक कर लेंगे और फिर यहां से हम एक animation select कर लेंगे जो भी आपको पसंदो आप choose कर लीजिए और इसे हम entry और exit दोनों पर animate करेंगे तो both select कर लेंगे और animation speed भी हम medium ही रखेंगे ठीक इसी तरह second box में भी आपको animation अड़ कर ले रहा है अब आता है एक बहुत important step और पूरे ध्यान से समझेगा अब हमें दोनों text boxes की timing adjust करनी है क्योंकि अभी यह play करने पर दोनों एक साथ आ रहे लेकिन हम चाहते हैं यह पहले emojis आये फिर 5 second का gap हो और फिर इसका answer है तो उसी हिसाब से हम इसकी timing भी adjust करेंगे तो आप first text box की timing दो हमें change नहीं करनी है क्योंकि emoji को हम चुरू से last तक ही दिखा रहे है लेकिन जब यह emoji आ जाए तो उसके बाद तुरंद बाद हम एक 5 second का timer इसमें add करेंगे तो जहां पर emojis आ गई है जैसे ही उस time पर हम वीडियो pause करेंगे और sidebar में elements में जाकर search करेंगे timer और वीडियो वाले section में से एक 5 second वाली countdown वीडियो इसमें add कर देंगे और फिर इस video वाले box का size हम थोड़ा सा adjust कर देंगे और इसे emoji के नीचे ही रख देंगे डोंट वरी अभी यह ऐसा दिख रहा है final output ऐसा नहीं हैगा अब video play करके आपको जैसे ही emojis आ जाए वहाँ पर आपको video pause कर देना है अब इस timing वाले box में click करके 3 dots पर click करेंगे और show timing वाल option select करेंगे अब हमें ये timer चलाना है जहां हमने video pause किया है उस point से ना कि starting से तो नीचे ये blue box जो timing शो कर रहा है उसे drag करके इसका timing हम starting point वहीं रखेंगे जहां पर video pause है जैसा ये अब देख सकते और जब timer खतम हो रहा है वहां पर हम इसका ending point भी रखेंगे तो ये zero यहां पर खतम हो रहा है तो यहां तक ही रखेंगे अब हमें answer की timing भी adjust करने है तो हम answer का starting point टाइमर के ending point में रखेंगे या उससे एक second आगे तो answer वाले box में click करके 3 dots में click करेंगे show timing में click करेंगे और इसे वैसे ही adjust कर देंगे यह पूरा timing का खेल है दोस्तों तो पूरे ध्यान से आपको इसको करना है और बस पहली ही page में इतनी मेहनत है बाकी सब automatic होने वाले है तो चलिए यह set हो गया है एक बार इसे चेक करने है परफेट अब यह सही है एक दम चलिए अब timing भी set हो गई अब इस वीडियो को और भी engaging बनाने के लिए आप इसमें music भी add कर सकते हैं वो भी timing के हिसाब से sidebar में elements में जाकर search कीजिए cork और audio section में से कोई भी एक sound सुन कर देख लीजे जो भी आपको add करना है अब हमें ये वाला music emoji के आने पर देना है बस तो हम वीडियो को वहीं पर post करेंगे जहां पर emojis आने वाली है और फिर जो music add करना है उस पर click करेंगे और वो add हो जाएग ठीक इसी तरह timer के लिए भी music add करेंगे तो elements में जाकर सर्च करेंगे timer tick tock और जहां से timer शुरू हो रहा है वहां पर music add कर देंगे और जहां पर timer खतम हो रहा है वहां पर music की ending point रख देंगे और lastly answer के लिए भी इसी तरह जहां से answer शुरू हो रहा है उसके लिए एक अलग music add करते हैंगे जैसे मैंने add किया है logo ascend वाला music आप चाहें तो सुन कर चेक कर सकते हैं जो भी आपको पसंदा है वो add कर सकते हैं अब आप लोग सोच रहे होंगे अगर हम आगे bulk create करने वाले हैं तो music कैसे add होगा क्योंकि music में तो bulk create का option ही नहीं है तो गवराईएवन दोस्तों मैं आपको इसके लिए भी एक trick बताने वालो तो जब आपका first page पूरा complete हो जाए music and all सब को chart करने के बाद जब आपकी पूरी adjustments complete हो जाए तो आपको अपने page में ये सारे elements select कर लेने हैं और उन्हें delete कर देना है audio delete नहीं करना है तो पेज के elements आपको delete करना है जैसा कि आप देख सकते हैं इसके बाद आपको ये file ऐसे ही download कर लेनी है mp4 format में file download हो जाने के पाद आपको फिर से अपने page में जाके ctrl z z press करना है इससे सारी delete की हुई चीज़ें आपको वापस मिल जाएंगे इसके बाद नीचे से सारे audio tracks आपको delete कर देने और फिर uploads में जाकर आपको downloaded वाली file यहां पर upload करें और फिर इस uploaded file को इस page में वापस ले आना है जो अपने आप background में set हो जाएगी लेकिन इस पर होगा music और जब हम bulk create करेंगे तो ये music भी साथ में bulk create होगा है ना गमाल की trick तो अब music भी आड़ हो गई अब हमारा 90% काम almost खतम होगे अब हम करेंगे bulk create तो sidebar में जाके bulk create वाले option में क्लिक करेंगे और फिर enter data manually वाला option select करेंगे उसके बाद ये table open हो जाएगी इसमें सबसे पहले आपको scroll down करके नीचे ये clear table वाले option पर क्लिक करना है और अब हमें सारा data google sheet से copy करेंगे यहाँ पर paste करना है तो हम ये copy करते time पूरा उपर से नीचे तक copy करेंगे जैसा कि अब देख सके और paste करते time भी हम सबसे उपर वाले top box से ही इसे paste करेंगे तो चलिए ये paste भी हो गया है इसके बाद नीचे done पर क्लिक कर दीजिए अब हमें ये data अपने design से connect करना है तो इसके लिए सबसे पहले emoji वाले text box पर क्लिक कीजिए और ये three dots पर क्लिक कीजिए और फिर connect data पर क्लिक कीजिए और ये emoji वाल option चूज करने इसके बाद second text box यानि कि answer वाले box पर क्लिक कीजिए और फिर से 3 dots पर क्लिक कीजिए और फिर connect data पर क्लिक करके इस बार चूज कीजिए answer वा lock इसके बाद side में ये blue tick आ जाये दोनों options में मतलब आपका data properly connect हो गये बस इसके नीचे continue पर क्लिक कर दीजिए और generate all pages पर क्लिक कर दीजिए और ये हो गए आपके पूरे pages generate in less than 10 minutes आया ना मजा है ना जबार दस चीज बस इसके बाद उपर share वाले option पर क्लिक कर गे इसे download कर लिजिए अगर single वीडियो में आपको पूरा data चाहिए तो आप ऐसे ही download कर सकते हैं और आप अलग अलग वीडियो चाहिए तो आप manually एक एक करके भी इसे download कर सकते हैं बस इसके बाद आप अपने YouTube पर Instagram पर हो या जहाँ चाहें महाँ पर upload कीजिए और अपने social media account को grow होते देखिए बीना अपना चेहरा दिखाए बीना अपनी आवाज के या recording अगर कोई सवाल हो तो आप comment करके पूछ सकते हैं उम्मीद है आपको वीडियो में मज़ा होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा मैं जल्दी इसका second part भी लेके आने वाला हूँ एक नए topic के साथ तो चलिए फिर मिलते हैं next video में thanks for watching